हेलो दोस्तों, welcome to Futurecop IAS. दोस्तों, Ethics की सीरीज़ के अंदर हमारा थर्ड लेक्चर होगा ये। इसके अंदर हम Emotional Intelligence के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो Emotional Intelligence की बात करेंगे तो हमें पता होना चाहिए एक्चुअल में क्या होती है, ये किस तरीके से इसको यूज़ करते हैं, कैसे इसको एनहेंस किया जा सकता है और गवर्नेंस में क्यों ज़रूरी है। तो काफ़ी नॉर्मल सा टॉपिक है, इसके ऊपर आपको केस स्टडी आएंगी, वो, अ, जो है इसका बेसिस अगर आपको पता हो तो आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हो केस स्टडीज़ को। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझेंगे कि Emotional Intelligence क्या होती है। तो यहाँ पे, अ, कहानी आती है हमारे पास में, दो मॉन्क होते हैं हमारे पास, ठीक है, इस टाइप के मॉन्क हैं हमारे पास में। ये जो है ट्रैवल कर रहे होते हैं। ट्रैवल करते करते ये एक नदी के मुहाने पे पहुँच जाते हैं। एक नदी होती है क्रॉस करने के लिए, ठीक है, पानी बह रहा है, और उनको वहाँ पे एक लेडी मिलती है। और ये लेडी इनको बोलती है मॉन्क्स को कि आपको, अ, मॉन्क को बोलती है कि मुझे क्रॉस करवा दो ये, ठीक है। तो एक मॉन्क क्या करता है, जो बड़े वाला मॉन्क है वो उठाता है उसको अपनी बैक के ऊपर और उसको, अ, जो है रिवर क्रॉस करवा देता है। अब मॉन्क वहाँ से निकल जाते हैं, ठीक है, रिवर क्रॉस करके निकल जाते हैं, वो आगे जा रहे होते हैं। और जो हमारे पास में उनका मॉन्क है, उसका असिस्टेंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है कि ये कैसे कर दिया इन्होंने, हमारे जो, हम तो मॉन्क हैं, हमें तो इजाज़त नहीं है कि हमें किसी स्त्री को छूने की इजाज़त नहीं होती, ठीक है। तो ये जो है काफ़ी परेशान होता है कि इन्होंने ऐसा कैसे कर दिया। अब इसके ऊपर इनको इससे रहा नहीं जाता, ये थोड़े टाइम में उससे पूछ ही लेता है कि सर बताओ आप कि आपने मतलब हमें तो इजाज़त नहीं है कि हम किसी भी स्त्री को छू सकें, तो आपने ऐसा कैसे कर दिया, मतलब आपने उसको कैसे उठा लिया। अब ये जो है पर्सन इसको बोलता है कि तुम्हें कहाँ दिख रहा हूँ, मैंने उसको उठाया, मैंने तो उसको कब का रख भी आया हूँ मैं उधर। तो बेसिकली इनके बोलने का यहाँ पे क्या मतलब था, ये पर्सन थोड़ा टाइम पीछे, मतलब अपने पास्ट की, पास्ट के जो इसको इमोशंस थे, कोई एक्शन हुआ, कोई एक्शन हुआ, कोई इमोशन जनरेट हुआ है उसके प्रति, इसके दिमाग के अंदर, उन्हीं इमोशन, ये इमोशन इसको फिर से परेशान कर रहे हैं जो कि पास्ट के अंदर इवेंट हो चुका है, ठीक है। इन्होंने काम कोई गलत नहीं किया वहाँ पे, इन्होंने जस्ट काम किया जो इनको सिचुएशन के हिसाब से करना चाहिए था, मॉन्क को जो करना चाहिए था उसने वो काम किया। लेकिन ये पर्सन, उसको इमोशन जनरेट हुआ यहाँ पे, उन इमोशन को कैरी करके घूम रहा है ये आगे भी, और उनसे परेशान हुआ पड़ा है। और इस पर्सन ने क्या बोला कि मैंने काम भी कर दिया जो मुझे करना था वो भी मैंने कर दिया, और जो इमोशन यहाँ पे तू बोल रहा है, जो गलत इमोशन यहाँ पे हो रहा है, उसको तो मैं वहीं छोड़ आया, वो तो मैंने वहीं पे अपने इमोशन को मैनेज कर लिया, मतलब, ठीक है। तो ये इसको बोलते हैं Emotional Intelligence, कि अपने इमोशन को मैनेज करना। दूसरा पर्सन परेशान रहता है, कोई बात आपसे एक साल पहले किसी ने गलत बोला हो, आपने एक साल पहले किसी ने आपके साथ में गलत किया हो, किसी ने आपको धोखा दिया हो, किसी ने आपकी बातों को नहीं समझा, अगर आप उसी चीज़ को लेकर साल भर बाद में भी परेशान हो रहे हो, जो इमोशन वहाँ पे जनरेट हुआ था उसको फिर से सोच सोच के फिर सोच रहे हो कि ओहो मेरे साथ गलत हो गया, कोई ब्रेकअप हुआ है उसके बारे में सोच के परेशान हो रहे हो, जो कि काफ़ी उसको समय बीत चुका है और उसके बाद में उसके परेशान हो रहे हो, तो उसका मतलब यह है कि आपको नहीं पता कि अपने इमोशन को कैसे मैनेज करें। आपको गुस्सा आ रहा है, आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है किसी के ऊपर, फिर आपने इमोशन को मैनेज नहीं कर पा रहे, तो इसी को बोलते हैं Emotional Intelligence. इसको थोड़ा और रिफाइन करके समझेंगे। तो अगर आपने जो टीवी सीज़न है, फ्लैश वाला टीवी सीज़न, अ, टीवी सीरियल है, तो अगर आपने वो देखा होगा तो उसका जो मेन एक्टर है, ठीक है, जो उसका मेन एक्टर है वो इमोशनली काफ़ी वीक है, मतलब उसमें Emotional Intelligence नहीं है, ठीक है, मतलब काफ़ी लो लेवल के ऊपर है Emotional Intelligence. और वहीं पे हमारे पास एक और पर्सन है, अगर आपने देखा होगा तो आपको रिकॉग्नाइज कर सकते हो उनको। ये पर्सन, ये जो है हमारे पास में मेन लीडिंग कैरेक्टर, इसका I Q high level है, मतलब ये साइंटिस्ट है, काफ़ी I Q अच्छा है इनका। और ई क्यू की बात करेंगे, Emotional Intelligence, इमोशनल कोसेंट की बात करेंगे तो उसके अंदर में ये वीक है। और इस पर्सन के पास में I Q भी है और ई क्यू भी है, तो ये दोनों के अंदर अच्छा है। तो एक्चुअल में Emotional Intelligence क्या होती है? भावनात्मक बुद्धिमत्ता। ये होती है the ability, ये एबिलिटी है आपकी क्या, कि आपने आइडेंटिफाई करना, एक तो आइडेंटिफाई करना, उसके बाद उसको मैनेज करना। Identify and manage your own emotion, अपनी भावनाओं को एक तो समझना कि एक्चुअल में मैं क्या फील कर रहा हूँ। जैसे वो मॉन्क था, अगर वो अपनी भावनाओं को समझता और उनको मैनेज कर लेता तो उसको प्रॉब्लम नहीं आनी थी वो, बट वो अपनी भावनाओं के अंदर ही फंसा रहा, वो उन्हीं चीज़ों के अंदर पीछे से फंसा रहा। तो उसी चीज़ को बोलते हैं कि अब एक तो आइडेंटिफाई करना, दूसरा मैनेज करना अपने इमोशन को, अपने इमोशन को मैनेज करके रखना ना। आप, आप किसी सिचुएशन के अंदर किसी ने गलत बोल दिया, आपको उसको मैनेज करना है, एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ में उन चीज़ों को मैनेज करना है। अब ये डेफिनेशन यहाँ पे पढ़ लो, आगे एग्जाम्पल भी हैं इसके, तो वहाँ से आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा एक्चुअली में Emotional Intelligence होती क्या है। बट आपको आइडेंटिफाई करना है, मैनेज करने हैं अपने इमोशन, अपने तो करने ही करने हैं, दूसरों के इमोशन भी आपने समझने हैं, दूसरों को भी देखना है, कोई गुस्सा कर रहा है या कोई काफ़ी दुखी है जो आपको बता नहीं रहा है, तो आपको अंडरस्टैंड करना है उसको, फिर उसको साथ में आपने सहानुभूति दिखानी है उस पर्सन को। उन्हीं चीज़ों को बोलते हैं Emotional Intelligence, the ability to identify and manage your emotions and emotions of other. Emotion हमारे अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है, ये सैकड़ों इमोशन हो सकते हैं, तो उनके अंदर तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है पीएचडी करने की। तो आपको वैसे मैनेज करना है इन सबको, ठीक है। एक तो आइडेंटिफाई करना आपका मूड ख़राब है तो क्यों है। मान लो आप सुबह उठते हो, मॉर्निंग के अंदर उठ रहे हो और आपका दिमाग बहुत ख़राब है, अ, जैसे मान लो आप कंटिन्यू स्टडी करते हो दस घंटे सुबह उठ के, बट यहाँ पे आप सुबह उठते हो और आपको पता ही नहीं है एक्चुअल में कि मेरा मूड क्यों ख़राब है, आप मतलब काफ़ी परेशान टाइप हो, आपका जैसे मान लो नींद थोड़ी सी टूट गई, उसके बाद में आपको काफ़ी नेगेटिव इमोशन आ रहे हैं, सैड सैड काइंड के इमोशन गलत तरीके से आ रहे हैं, या एग्ज़ाम से डरे हो, या दस घंटे आपने पढ़ना है उससे डरे हुए हो आप, अब ऐसी वाली फीलिंग आ रही है। उसके बाद में उसी चीज़ को आप आगे कैरी आउट करते हो, फर्स्ट जो टास्क होता है उसमें उतना ध्यान नहीं दे पाते, उसमें फेल होते हो, नेक्स्ट में उसी को कैरी करते हो, यहाँ पे फेल होके यहाँ कैरी करते हो, इसमें फिर से फेल होते हो, नेक्स्ट कैरी करते हो, मतलब पूरा दिन आपका ख़राब चला जाता है। जैसे बोलते हैं कि सुबह आपकी अच्छी नहीं गई तो दिन ख़राब हो जाएगा, तो वो वीक Emotional Intelligence की, अ, बातें हो रही हैं यहाँ पे कि अगर आपका ये वाला हिसाब किताब है तो आपकी Emotional Intelligence उतनी अच्छी नहीं है। बेसिकली आप अपने इमोशंस को अपने हिसाब से ड्राइव कर सकते हो, उनको चेंज कर सकते हो, उनसे कैसा बिहेवियर आपने जनरेट करना है। हो सकता है आप सैड हो उस टाइम, बट अगर आपके पास में कुछ प्रैक्टिसेस हैं, मॉर्निंग की प्रैक्टिसेस, रिचुअल्स हैं जिनके द्वारा आप उसको ट्रांसफॉर्म कर पाओ, जो कि बहुत ही कॉमन मतलब नॉर्मल सी चीज़ होती है, अपने मूड को ट्रांसफॉर्म करना, अपने इमोशंस को कन्वर्ट करना, उनको पॉजिटिव बिहेवियर में कन्वर्ट करना, तो उसी को बोलेंगे हम Emotional Intelligence.
अब यहाँ पे देखेंगे डिफरेंस इंटेलिजेंस कोशेंट और आईक्यू के बीच में। इंटेलिजेंस जो होती है ये मेज़र करती है how a person learn, understand and apply information. कोई इन्फॉर्मेशन है, जैसे मान लो आपको सम की बात कर रहे हैं यहाँ पे कि two two four plus three three three, इनको प्लस करना है, आपने कोई इन्फॉर्मेशन है, उसको कैसे पर्सन लर्न करेगा, अंडरस्टैंड करेगा, अप्लाई करेगा, उसको बोलेंगे इंटेलिजेंस कोशेंट, ठीक है। और ई क्यू की बात करेंगे, इमोशनल कोशेंट की, तो इसमें, इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है। इसमें आ रहा है आपको क्या करना है, लर्न करना है, अंडरस्टैंड करना है, अप्लाई करना है, क्या इमोशनल नॉलेज। यहाँ पे इन्फॉर्मेशन थी कि कोई नंबर वगैरह न्यूमेरिकल सेंटेंस में आपको कोई मैथ के फॉर्मूले सॉल्व करने हैं, ठीक है, किसी चीज़ को आपने लर्न करना है ऐसी इन्फॉर्मेशन को, उसको बोलेंगे इंटेलिजेंस कोशेंट। और इमोशनल जो कोशेंट होगा उसको क्या बोलेंगे, आपने लर्न करना है, अंडरस्टैंड करना है, अप्लाई करना है, इमोशनल नॉलेज, अपने इमोशन को समझना है। इमोशन क्या समझने, ये जो है इमोशन, इनको समझना है, आपने लर्न करना है इनको, और इन्हीं चीज़ों को लर्न भी करना, आपने अंडरस्टैंड भी करना, अपने भी दूसरों के भी, और अप्लाई भी करना। अप्लाई का मतलब अपने इमोशन को इस तरीके से डायरेक्ट करना कि आपका बिहेवियर पॉजिटिव निकले वहाँ से, चाहे आप सैड भी हो लेकिन दूसरों के ऊपर चिल्लाना नहीं है वहाँ पे। जो हाई आईक्यू वाला पर्सन होगा वो किसी जैसे प्रोग्राम है, कंप्यूटर प्रोग्राम, उसको जल्दी लर्न कर पाएगा और जो है उसके मार्क्स वगैरह काफ़ी अच्छे रहेंगे। जिस पर्सन की हाई Emotional Intelligence है वो जो है एक्सेल करेगा good relationship, leadership building quality, क्योंकि वो अंडरस्टैंड करेगा लोगों को। बेसिकली आप लोगों से ही डील करोगे पूरी ज़िंदगी के अंदर, मैथ वगैरह के क्वेश्चन तो रह जाएँगे वहीं पे किताबों के अंदर, कई जॉब के अंदर में, मतलब बेसिकली दोनों क्वालिटी है, वैसा नहीं है एक पर्सन में एक क्वालिटी है दूसरे में दोनों, दोनों क्वालिटीज़ एक ही पर्सन के अंदर प्रेजेंट है। बट अगर ये आईक्यू बहुत ज़्यादा हाई होगा तो वो इस इन कामों के अंदर ज़्यादा चैंपियन होगा। ई क्यू अगर लेवल हाई होगा आपका तो आप रिलेशनशिप बिल्ड करने, लीडरशिप क्वालिटी ये ज़्यादा, क्योंकि लोगों के साथ आप अच्छे से एंगेज कर पाओगे। जो पर्सन स्कूल के अंदर उसकी सक्सेस होती है वो ज़्यादा हमारे आईक्यू लेवल के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट कर सकती है, ठीक है, कर सकती है यहाँ पे, ठीक है। अभी ऐसा नहीं है कि जो आईक्यू वाला पर्सन होगा उसके पास में ईक्यू नहीं होगी, उसके पास ईक्यू भी होगी, थोड़ा हो सकता है लेवल कम हो, ज़्यादा हो, या दोनों काफ़ी सुपर हो, ठीक है। वेयर एज अ पर्सन जिसके पास में हाई ईक्यू होगा वो जो होता है अपनी रियल लाइफ में अपने रिलेशनशिप बिल्ड करने में उसमें ज़्यादा कामयाब होगा, ठीक है। अब ये दोनों चीज़ें, people with high EQ generally achieve more, excel at team work, services, take more initiative. तो यहाँ पे बेसिकली ईक्यू का मतलब है अपने आप को मैनेज करना, अपनी मोटिवेशन लेवल को मैनेज करना, अपने आप को सेल्फ रेगुलेट करना। अगर आप इन सब चीज़ों को करते हो तो जर्नल सी बात है कि आप काफ़ी कामों के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। जैसे मान लो आपने किसी कंपनी को ज्वाइन किया तो स्टार्टिंग के अंदर तो आईक्यू आपका काफ़ी मैटर करेगा, लेकिन एक लेवल के बाद काफ़ी लोग आईक्यू वाले होंगे उस कंपनी के अंदर। उसके बाद आपके क्या रिलेशन है, आप पीपल के साथ में किस तरीके से रिलेशन है, उस तरीके से आप कोऑर्डिनेट करके टीम लीडर वगैरह बन सकते हो।
लेकिन यहाँ पे फिर मैंने जैसा मैंने पहले बताया वैसे ही बता रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कुछ भी कि I Q किसी पर्सन में और ई क्यू किसी पर्सन में, ये दोनों एक ही पर्सन के अंदर क्वालिटी हो सकती हैं, लेकिन ये सिर्फ इनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए अलग अलग करके रखा हुआ है, ठीक है। अब जो है पूछा जा रहा है कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, I Q या ई क्यू? दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। बिना I Q के भी आप ज़िंदा नहीं रह सकते, आपको अगर ज़िंदा रहना है तो आपको I Q की ज़रूरत है। वहाँ पे इमोशन वगैरह तो आई, अगर मान लो शेर आपके पीछे पड़ा हुआ है, आपको जानवर वगैरह आपको खाना नहीं मिल रहा है, तो वहाँ पे तो आपका इंटेलिजेंस ही काम आएगी, आपको किस तरीके से उससे बचना है और वहाँ से निकलना है। तो वहाँ पे कोई ना कोई चीज़ों को सीख के आपके निकलना है। वहाँ पे इमोशंस होंगे वो तो उसको फॉलो करेंगे। अगर शेर आएगा, अगर आपको खाना चाहिए तो इमोशन वगैरह वहाँ पे उतने मैटर नहीं करेंगे कि आपको उनको मैनेज करना पड़ेगा, वो अपने आप मैनेज हो जा हो जाएंगे। आपको बस देखना है कि मुझे कहाँ छुपना है, आग की इन्वेंशन कैसे करनी है, ठीक है। लेकिन इमोशन हमारे ये भी काफ़ी मैटर करते हैं, क्योंकि हमारा लार्ज पार्ट जो एरिया है हमारी लाइफ का, जिसके अंदर रिलेशन से हमें डील करना पड़ता है, फैमिली होती है, फ्रेंड्स होते हैं, आगे ऑफिस के अंदर कलीग होंगे, तो उन सब के साथ में डील करना होता है, इसलिए Emotional Intelligence भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। We face various diverse circumstances in our life in order to ensure survival. High I Q important है सर्वाइवल के लिए, लेकिन ई क्यू भी नेसेसरी है हमें अपनी मेंटल स्ट्रेस, अपने दिमाग को मैनेज करने के लिए। स्ट्रेस होगी आपको तो ऑब्वियस सी बात है आपकी I Q भी उससे अफेक्ट होगी। अपनी मेंटल स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए और सोशल, सोशल इंटरेक्शन के साथ में, लोगों के साथ आपकी इंटरेक्शन कैसी हो उसको मैनेज करने के लिए। तो एक पर्सन जिसके पास में हाई ई क्यू होगा, ठीक है, इमोशनल कोसेंट उसका हाई होगा, वो एंथुसियास्टिक होगा, ठीक है, उसकी will power काफ़ी अच्छी होगी, लिसनर वो काफ़ी अच्छा होगा, परसुएसिव होगा, लोगों को इन्फ्लुएंस कर पाएगा वो। तो बेसिकली ये क्वालिटीज़ क्यों आ रही हैं किसी पर्सन में? क्योंकि वो Emotional Intelligence है, वो जानता है अपनी इमोशन को कैसे मैनेज करना। वो ऐसा नहीं है अगर उसको फियरफुल इमोशन जनरेट होता है तो उसका ऐसा नहीं है कि उससे डर के ही बैठ जाएगा वो, वो उसको पता है उसको मैनेज कैसे कर सकते हैं, उसको दबाएगा नहीं, उसको मैनेज करेगा इस तरीके से और उसी काम के ऊपर आगे बढ़ता रहेगा, ठीक है। तो वो जो है ज़्यादा एक्शन लेने, मतलब वो ज़्यादा एक्शन लेगा अपनी लाइफ के अंदर में, लोगों से हेल्प जो है ज़्यादा ले सकता है, वो लोगों को लिसन करेगा क्योंकि वो अंडरस्टैंड करेगा लोगों की फीलिंग भी, क्योंकि हमने क्या समझा कि वो आइडेंटिफाई करेगा अपने इमोशन और फिर उनको मैनेज करेगा, और लोगों के इमोशन के साथ में भी ऐसा ही करेगा, उनको आइडेंटिफाई करेगा और मैनेज करेगा, तो लोगों के साथ में उसके रिलेशन काफ़ी अच्छे होंगे। और ऐसा पर्सन जिसका ई क्यू जो होगा वो लो होगा, वो एग्रेसिव होगा, पुअर लिसनर होगा, इम्पल्सिव होगा और सेल्फिश होगा। अब आता है हाई ई क्यू का एग्जाम्पल क्या हो सकता है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, एक कस्टमर डिनाइड ओनिंग फिफ्टीन डॉलर, मतलब फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर या फिफ्टीन डॉलर जितना भी है उसके ऊपर कर्जा होता है, ठीक है। तो क्रेडिट डिपार्टमेंट उसको बार बार पूछते रहते हैं, उसको बार बार फ़ोन कर करके बोलते हैं कि आपको ये देना पड़ेगा, देना पड़ेगा, ठीक है। अब वो मैनेजर के पास में जाता है और मैनेजर के पास में बोलता है कि वो ये तो देने ही नहीं वाला जो मैंने पैसे मेरे पास हैं, मतलब ये मानता नहीं है कि मैंने पैसे लेके रखे हुए हैं आपसे, ठीक है, मना कर देता है। तो ये क्या बोलता है यहाँ पे कि जो मैंने लिया हुआ उसको तो मैं वापस करने नहीं वाला, उसके बाद जो है मैं यहाँ कोई अकाउंट भी नहीं खोलने वाला दोबारा कि आपसे कोई सर्विस लेने वाला हूँ फिर से। तो ये उस मैनेजर के पास में बोल देता है।
अब मैनेजर यहाँ पे क्या कर सकता था, अगर वो इमोशनली इंटेलिजेंट ना होता तो वो क्या करता, एग्रेसिव हो जाता इसके बाद और उसको कोर्ट के अंदर घसीटता इस पर्सन से, क्योंकि उनके पास तो डिटेल होनी थी, ऐसा तो होता नहीं है पैसे वगैरह ऐसे ही दे देते हैं किसी को, उनके पास डिटेल होनी थी। वो पर्सन इसको कोर्ट में घसीटते, काफ़ी समय तक केस चलता और उसके बाद में उसको हरा के उससे पैसे निकाल लेते। लेकिन वो पर्सन क्या करता है, इसको पेशेंटली लिसन करता है, सुनता है उसकी बातों को कि एक्चुअल में वो क्या बोलना चाह रहा है, उसको इंटरप्ट नहीं करता बीच में, उसको डराता नहीं है वहाँ पे कि एंगर शो करने लगता है। ये पर्सन शांत रहता है, उसके इमोशन को समझने की कोशिश करता है कि एक्चुअल में ये पर्सन क्या करना चाहता है। तो वो पर्सन सिर्फ अपनी बातों को, अपनी भड़ास को बाहर निकालना चाहता था। वो चाहता था कि कोई मेरे से सुने, जो मैं बोलना चाहता हूँ उसको सुने, मेरी वैल्यू करे कोई, ठीक है। देन सैड, वो सुन लेता है उसको, उसके बाद बोलता है कि मैं आपको थैंक यू करना चाहता हूँ, आप इतने दूर से हमारे पास में आए और हमारे बारे में, इस बारे में आपने हमें बताया, आपने जो है मेरे साथ बहुत बड़ा फेवर कर दिया आपने मुझे, ठीक है। For if our credit department has annoyed you, अगर आपको मतलब कोई समस्या हमारे क्रेडिट डिपार्टमेंट के द्वारा की गई तो उसके लिए तो मैं बहुत ज़्यादा माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि मुझे आप बहुत गुड कस्टमर लगे, आप बहुत गुड कस्टमर हो, आप इतने दूर से आके हमारे लिए आपने हमें बताया, ठीक है। और इन्होंने बोला कि मैं जो आपने बताया मतलब मैं उसको सुनना चाहता था, एंड हम जो हैं जो आपका फिफ्टीन डॉलर के चार्जेस हैं, जो भी आपको यहाँ पे क्रेडिट पड़ा हुआ है उसको हम ख़त्म कर देंगे, क्योंकि हम मानते हैं कि हमें तो इतने सारे अकाउंट होते हैं मैनेज करने के लिए और आपके साथ पास तो सिर्फ एक अकाउंट है, तो आपसे तो कोई गलती नहीं हो सकती, ये गलती हमारी हुई होगी। तो इस पर्सन के द्वारा ऐसा बोला जाता है, उसको समझाने की कोशिश की जाती है, ठीक है। Therefore you are less likely to be wrong than we are. अब यहाँ क्या था, ये नेगेटिव सेंस में जा सकता था, इसको एग्रेसिवली बोल सकता था कुछ, लेकिन ये पॉजिटिव सेंस में इसको लेके जाता है और उसको सम्मान देता है कि आपने जो बताया, आपने बहुत, आपने तो मतलब हमारी आंखें खोल दी, हमने आपको बहुत परेशान किया होगा, हमारे पास इतने अकाउंट हैं, हमें तो पता नहीं होगा, लेकिन मुझे आप बहुत अच्छे लगते हो। तो ऑब्वियस सी बात है, आपने मतलब अच्छे से रिसर्च करके ही आए होंगे। उसके बाद ये पर्सन क्या करता है, उसके बाद ये पर्सन बोलता है भाई ठीक है सर, मतलब ये जो है काम डाउन हो जाता है, जो ये गुस्सा कर रहा होता है काम डाउन हो जाता है। उसके बाद इस पर्सन को, मैनेजर को बोलता है कि हो सकता है कि मेरे से ही गलती हुई हो, मतलब वो मानने लगता है उसके बाद में कि हो सकता है मेरे से ही गलती हुई हो, मैं इसको फिर से चेक करूँगा। और उसके बाद वो चेक करता है और उसके बाद फिर जो उसका पैसे होते हैं उसको रिटर्न कर देता है। तो एक्चुअल में यहाँ पे जो पर्सन था ये गुड लिसनर था, मतलब इसमें स्ट्रॉन्ग Emotional Intelligence थी और इसने उसके इमोशन को समझा, उसके ऊपर जो है भड़का नहीं, उसको अग्रेसिव तरीके से डराया नहीं, उसको कोर्ट के अंदर ले जाने की धमकी नहीं दी, इसने समझाया उसको, उसकी फीलिंग को समझा कि एक्चुअल में वो पर्सन क्या चाहता है। वो चाहता था कि कोई उसको लिसन करे, जो वो चीज़ें बोलना चाहता है उसको समझे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं, ये था हमारा एग्जाम्पल Emotional Intelligence का। अब आते हैं पांच एरिया जिनके ऊपर मास्टरी कर लोगे, या मतलब इन एरिया को करैक्टर बोल सकते हो। Emotional Intelligence जो पर्सन होगा उसके अंदर ये पांच क्वालिटी तो होंगी ही होंगी।
तो करेक्टरिस्टिक्स हैं ये Emotional Intelligence के। फर्स्ट है सेल्फ अवेयर होगा वो पर्सन, अपनी चीज़ों के बारे में अवेयर होगा, वो अपने आप को जानेगा, अपने आप के लिए ऑनेस्टली वो अपने आप का इवेल्युएशन करेगा कि उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उसकी वीकनेस क्या है, उसकी मिस्टेक क्या है, उसकी इंटेंशन क्या है। जैसे मान लो यहाँ पे एक स्टोरी है, यहाँ पे क्या होता है, एक छोटा शेर का बच्चा होता है, वो अपनी माँ से बिछड़ जाता है और उसके बाद एक शिप होती है जो उसको पाल लेती है। अब वो जो उसके शिप के बच्चे होते हैं उनके साथ में बड़ा होता है, ठीक है, अपने बारे में उसको कुछ पता नहीं होता। और एक बार क्या होता है, बड़े वाला शेर अटैक करता है उनकी जो झुंड होता है उसके ऊपर में, और ये पकड़ा जाता है शेर के पास में, और शेर के सामने खड़ा होके ये शेर डर रहा होता है, कांप रहा होता है और बोलता है मुझे मत खाना, मुझे मत खाना, मैं तो वो छोटी सी शिप हूँ एक। तो वो जो होता है शेर हंसता है इसके ऊपर और इसको पकड़ के लेके जाता है और इसको पानी के अंदर इसकी शक्ल दिखाता है और बोलता है देख मैं मेरी और अपनी शक्ल देख। इसको जो हमारा छोटा शेर था, इसको जो हमारे शिप के बच्चे थे वो भी चिढ़ाते थे इसको कि किस तरीके का अगली सा हमारा भाई है, ठीक है, तो इसको भी चिढ़ाते थे वो। तो वो उसको दिखाता है कि देख तेरे में और मेरे में कोई डिफरेंस है, तू भी शेर है। तो बेसिकली इसको इसी से अवगत करवाता है कि तेरे में पोटेंशियल है, तेरे में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ है, लेकिन तू इग्नोरेंट है उनके प्रति। तो जो इमोशनली इंटेलिजेंट पर्सन होता है वो अवेयर होता है, सेल्फ अवेयर होता है, वो उसको पता होता है अपने बारे में कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है, और उसको ये भी पता होता है कि मेरी वीकनेस क्या है। स्ट्रेंथ तो फिर लोगों को पता लग जाए, वीकनेस पता करके बहुत ज़्यादा फायदा होता है। जैसे सोक्रेट ने बोला कि आपको नॉलेज तो होनी चाहिए, बट आपको ये भी पता होना चाहिए आप किस चीज़ से इग्नोरेंट हो। अब आपको पता है कि आपकी वीकनेस किस चीज़ के अंदर है, तो आप उस चीज़ से दूर भागोगे, ठीक है, उससे उसको आप बचा लोगे, उसको छुपा के इस तरीके से रखोगे और स्ट्रेंथ को बाहर शो करोगे ताकि कोई आपका फ़ायदा ना उठा ले, ठीक है। तो वो सेल्फ अवेयर होता है, उसको अपने बारे में पता होता है कि एक्चुअल में मैं कौन हूँ, मैं चाहता क्या हूँ, मेरे गोल्स क्या हैं लाइफ के अंदर में। वो सोचता है उन चीज़ों के बारे में कि एक्चुअल में मैं लाइफ में क्या बनना चाहता हूँ, लोग मुझे किस तरीके से रिमेंबर करना चाहते हैं, करेंगे मेरी डेथ के बाद में, ठीक है। वो उसको अगर वो गलतियाँ करता है उनके बारे में सोचता है, समझता है, अवेयरनेस होती है उसको, और वो इंटेंशन के बारे में भी उसको पता होता है। वो कुछ चीज़ कर रहा है तो उसको एक्चुअल में पता है मेरी क्या इंटेंशन है। दूसरों को चाहे वो कुछ भी बोल दे, जो दूसरों के सामने अगर उसको ज़रूरत पड़ती है तो वो डिसीव कर सकता है, लेकिन एक्चुअल में उसको पता होगा कि मैंने जो किया वो मैंने किस हिसाब से किया, मेरी इंटेंशन क्या थी इसमें, ठीक है। तो ये करेक्टर है फर्स्ट। सेकंड आता है कि वो सेल्फ रेगुलेटेड होते हैं, वो अपने इमोशन को समझते हैं, ठीक है, और अपने कंट्रोल के अंदर रखते हैं उनको, और अपने गाइड करते हैं अपने बिहेवियर को, अपने जो इमोशन होते हैं उनको ओवर पावर नहीं करने देते। जैसे मान लो आप काफ़ी थक गए हो, आपको पेन महसूस हो रही है, तो आप काफ़ी नेगेटिव फील कर रहे हो, लेकिन वो उनको ओवर पावर नहीं करने देते। जैसे यहाँ पे I hated every minute of training but I said don't quit, suffer now and live the rest of your life as a champion. तो मोहम्मद अली क्या बोल रहे हैं कि मुझे हेट करता था मैं जब ट्रेनिंग का पीरियड होता, मतलब ऐसा नहीं था मैं बहुत इंजॉय करता था उसको, तो उस टाइम नेगेटिव इमोशन भी क्रिएट होते हैं उन्हें, जो बोलते हैं उन्हें रेस्ट कर ले, क्यों फालतू में अपने शरीर को कष्ट दे रहा है, ठीक है। नेगेटिव इमोशन काफ़ी क्रिएट होते हैं, बट उन्होंने रेगुलेट कर लिया उसको, पॉजिटिवली गाइड किया अपने बिहेवियर को, और वो चैंपियन बने।
नेक्स्ट आता है, इनमें एम्पैथी होती है। तो एम्पैथी एक्चुअल में क्या होती है? एम्पैथी एक हमारे पास सिंपैथी होती है, एक एम्पैथी होती है। तो इन वर्ड्स के जो हैं इनको कन्वर्ट कर लेना हिंदी के अंदर में, जो आपके मेन मेन वर्ड होंगे गूगल पे टाइप करके और देख लेना। अदरवाइज़ अगर हिंदी के अंदर आपके पास में बुक्स वगैरह हैं कोई तो उनके अंदर से आप इन वर्ड्स के बारे में देख सकते हो, ठीक है। अदरवाइज़ आप अगर इनको ट्रांसलेट करके अगर मुझे दे दें, इनमें काफ़ी टाइम लगता है ट्रांसलेट करने में, कई बार इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता, तो आप अगर बता दें, मैसेज वगैरह करते हैं तो मैं आपको स्लाइड भेज दूंगा वीडियो बनाने से पहले। अगर आप इनको ट्रांसलेट करके सबकी मदद हो जाएगी साथ में, ठीक है। तो कोई ना कोई हिंदी मीडियम से अगर हेल्प करना चाहता है तो वो बता सकता है। एम्पैथी का क्या मतलब होता है? Understand what other are feeling because you have experienced it yourself and can put yourself in their shoes. तो एम्पैथी का मतलब कि आप अंडरस्टैंड करते हो दूसरा कैसी फीलिंग कर रहा होना, क्योंकि आपने भी एक्सपीरियंस किया हुआ है, आप दूसरे को अपने को जो है उसके नज़रिए से देखने की कोशिश करते हो, ठीक है, उसको उसकी बॉडी के अंदर डालने की कोशिश करते हो आप। तो ये मतलब है एम्पैथी का। सिंपैथी का क्या मतलब होता है? आपने एक्नॉलेज करना, स्वीकार करना कि अदर पर्सन जो है वो हार्डशिप से गुजर रहा है। जैसे एग्जाम्पल है यहाँ पे वेट लूज़ करने का, जो एम्पैथी वाला शो करने वाला पर्सन होगा वो कैसे बोलेगा, I know it is not easy to lose weight because I have faced the same problem myself. तो ये बोले इतना ईजी नहीं है, मुझे पता है कि इतना ईजी नहीं है वेट लूज़ करना, मैंने भी ऐसी प्रॉब्लम बहुत महसूस की है। और जो सिंपैथी वाला है उसको एक्चुअल में पता नहीं है कि वो दूसरे की शूज़ के अंदर पाँव डाल के नहीं देख रहा है, वहाँ पे उसकी बॉडी के अंदर जाके पूरा नहीं देख सकता बिकॉज उसने एक्सपीरियंस नहीं की ये चीज़ें। वो सिर्फ सिंपैथी प्रकट कर सकता है कि हाँ मुझे पता है। ये बोलता है trying to lose weight can often feel like a uphill battle, ये काफ़ी हार्ड हो सकता है। ये बोला कि मुझे पता है, मैंने एक्सपीरियंस किया हुआ कि वेट लूज़ करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। ये जो होगा एम्पैथी पर्सनल अंडरस्टैंडिंग से होगी, उसने पर्सन ने महसूस किया हुआ वो पर्सनल अंडरस्टैंडिंग करेगा उसके साथ में, और ये दूसरों के एक्सपीरियंस की अंडरस्टैंड करने की बात है क्योंकि इस पर्सन ने वो चीज़ महसूस नहीं की हुई है। फिर जो है यहाँ पे बोलेंगे जैसे doctor relating with patient because he or she has been in similar situation और एक्सपीरियंस। एक डॉक्टर रिलेट कर रहा है अपने आप को अपने पेशेंट से, वो भी वैसी सिचुएशन से गुजर चुका है। मान लो कोई पेशेंट बीमार है, डॉक्टर भी वैसा ही बीमार था, उसको भी वैसी ही प्रॉब्लम हुई, तो डॉक्टर उससे रिलेट कर पा रहा है और उसको गाइड कर पा रहा है, वो एम्पैथी शो कर रहा है उसके प्रति, और वो एक्शन भी लेगा उसके प्रति जब उसको पता है उन चीज़ों के बारे में, पेन के बारे में, वो पर्सन कैसा फील कर रहा है। सिंपैथी के अंदर डॉक्टर कंफर्ट कर रहा होना पेशेंट को कि कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ, ठीक है। तो इसको बोलते हैं सिंपैथी एम्पैथी। ये मतलब अंडरस्टैंडिंग के लिए, बाद में इनको फिर से देखेंगे सिंपैथी क्या होता है, एम्पैथी क्या होता है, कंपैशन क्या होता है, ये बाद में फिर देख लेंगे। तो सिंपैथी क्या, एम्पैथी क्या होगा, recognising emotional need of others, other के बारे में समझेगा और उनको सपोर्ट भी करेगा वो पर्सन जो इमोशनली इंटेलिजेंट होगा, ठीक है। तो इसमें इसमें स्टोरी होती है, एक पर्सन होता है, एक बच्चा होता है जो एक कुत्ते सेल करने के लिए पर्सन होता है वहाँ पे, उसके पास में जाता है, उसके पास में तीन चार कुत्ते होते हैं जो कि सामने घूम रहे होते हैं। तो ये पर्सन जाता है उसके पास में कि मुझे पपीज़ खरीदने हैं। उस पर्सन के पास में जाएगा, पपीज़ खरीदने के लिए बोलेगा, वो बोलेगा काफ़ी महंगे हैं ये। तो अपनी जेब से पैसे निकाल के दिखाता है ये, और वो बोलता है ये तो काफ़ी कम है। फिर वो पर्सन उसको बच्चे को फिर से बोलता है नहीं और लेके आने पड़ेंगे। फिर ये और अपनी जेब खंगालता है, फिर उसको काफ़ी मनाने की कोशिश करता है और वो लास्ट में मान जाता है कि ठीक है बच्चा ये ले जा कोई पपी। तो ये जो है उसके चार जो पपीज़ होते हैं वो सामने बैठे होते हैं वहाँ पे, वो खेल रहे होते हैं, उनके उनको देखता है वहाँ पे। उसके बाद में एक पपी बेचारा वो साइड में बैठा होता है, ठीक है, और वो जो होता है उसकी एक टांग नहीं होती, मतलब वो तीन टांगों के ऊपर होता है, तो वो दूसरों के साथ खेल नहीं पाता। जो वहाँ पे खेल रहे होते हैं वो साइड में ही बैठा होता है। ये बच्चा जो होता है उसके पास में चला जाता है। तो ये उसके पास में जाके बोलता है कि मुझे ये वाला डॉगी चाहिए जो यहाँ पे बैठा हुआ है। तो वो बोलता है कि क्या पागल हो गया तू, ये वाला जो डॉगी होगा ये तब कभी तेरे साथ खेल नहीं पाएगा, इसकी तो एक टांग ही नहीं है। उसके बाद ये पर्सन जो है अपनी पैंट होती है उसको ऊपर उठाता है, उसके बाद उस पर्सन को दिखाता है कि इसकी जो एक लेग होती है वो भी आर्टिफिशियल लगी होती है। मतलब बेसिकली इस पर्सन की भी एक लेग नहीं होती, ये भी नॉर्मल बच्चों की तरह नॉर्मल वर्क नहीं कर सकता था। तो ये एक्चुअल में फील करता है कि इसको क्या फील हो रहा होना, इसकी तीन टांगें हैं और ये जो है अपने दोस्तों के साथ नहीं खेल सकता, इसको क्या फील हो रहा होना, इसके लिए एम्पैथी फील करता है और एक्शन लेता है और इसको अपने साथ लेके जाता है अपने घर, ठीक है। तो इसको कहते हैं एम्पैथी शो करना। इसमें क्या होता है, पर्सन जो है रियलाइज़ कर लेगा कि हर पर्सन जो है फुल ऑफ फॉल्ट्स है, किसी को परफेक्ट नहीं समझेगा कि सब सबके अंदर कम, कमियां होती हैं, इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, सब मतलब कोई भी परफेक्ट नहीं होता, ठीक है। आप, आप भी परफेक्ट नहीं हो, दूसरा पर्सन भी परफेक्ट नहीं है, तो दूसरे पर्सन से भी वो ऐसा नहीं सोचेगा कि वो परफेक्ट निकले, तो उससे रिलेशन वो मेंटेन करके रख सकता है। अगर वो सबको सोचेगा वो भी परफेक्ट बन जाए, ये भी परफेक्ट बन जाए, तो उस हिसाब से उसके रिलेशन जो होंगे वो कोई भी उसकी लाइफ के अंदर नहीं टिकेंगे। नेक्स्ट आता है, फोर्थ आता है सोशल स्किल। तो इंटरेक्ट करना है दूसरों के साथ में, सोशल स्किल जैसे इंटरेक्शन करनी है आपने, कम्युनिकेशन करनी है दूसरों के साथ। अगर आपने अपने ऑफिशियल वर्क में टीम वर्क करना है तो आपको सोशल स्किल काफ़ी अच्छे होने चाहिए आपके। जैसे सोशल स्किल में ये भी आता है कि आपको पता होना चाहिए दूसरों की कमियाँ क्या हैं। अब ऐसा नहीं है सब परफेक्ट होते हैं, वो जब आपको सब चीज़ें पता होंगी तो आप दूसरों को भी वैल्यू दोगे, दूसरे पर्सन के बारे में भी समझोगे कि इसमें ये कमियाँ हैं, मुझमें ये कमियाँ हैं, साथ में वर्क करना है तो आपको पता होना चाहिए कौन पर्सन किस चीज़ के अंदर स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो उसके लिए सोशल स्किल होना काफ़ी ज़रूरी होता है, अंडरस्टैंड करना है दूसरों को। एंड ये पर्सन जो होते हैं वो लाइक किए जाते हैं दूसरों के द्वारा भी, क्योंकि ये जैसा हमने डेफिनेशन में देखा था, ये पर्सन आइडेंटिफाई कर सकते हैं अपने इमोशन को भी और मैनेज कर सकते हैं उनको, दूसरों के इमोशन को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उनको भी मैनेज कर सकते हैं।
फिर आता है मोटिवेशन। तो मोटिवेशन इन पर्सन के अंदर काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि जैसे इमोशन को अब आप अगर आप अपने इमोशन को मैनेज कर सकते हो, उनको डायरेक्शन दे सकते हो, तो मोटिवेशन, जैसे मोहम्मद अली का एग्जांपल देखा, वो जो है अपने इमोशन को मैनेज कर सकते हैं, अपने ड्रीम्स को चेज़ करेंगे वो, ठीक है, लॉन्ग टर्म गोल सेट करेंगे और अपने सक्सेस की तरफ वो आगे बढ़ेंगे। तो ये हमारे करेक्टर आते हैं एक इमोशनली इंटेलिजेंट जो पर्सन होगा उसके। अब हमारे पास क्वेश्चन आता है कि अपनी Emotional Intelligence को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। तो फर्स्ट तो इसके अंदर आते हैं सिंपल से जो ट्रिक्स हैं जो कि मतलब होनी चाहिए हर पर्सन के अंदर। इमोशन जो होते हैं आपको सबसे ज़्यादा कब इफेक्ट करते हैं, अगर आप खुश हो किसी डे के अंदर में, आप हैप्पी हो, तो आपको उतना ज़्यादा वो इफेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे अगर आप स्ट्रेसफुल सिचुएशन के अंदर हो तो, तो आपको नॉर्मल सा पर्सन, मतलब जो आपको कभी नेगेटिव, मतलब कोई नॉर्मल सी चीज़ भी बोलेगा आप उसको भी नेगेटिव लेके उसके खिलाफ भड़क सकते हो, ठीक है। जब आप स्ट्रेसफुल सिचुएशन के अंदर हो तो आपको सब कुछ ही नेगेटिव लगेगा। लेकिन अगर आप हैप्पी सिचुएशन में हो, एक बैलेंस सिचुएशन के अंदर हो, तो आपकी Emotional Intelligence, ऑब्वियस सी बात है, स्पेलिंग गलत हो गई है यहाँ पे, ऑब्वियस सी बात है Emotional Intelligence काफ़ी अच्छी होगी आपकी उस टाइम। तो आपको सबसे पहले तो बात करनी, क्वेश्चन आ सकता है कि कैसे इंप्रूव कर सकते हैं Emotional Intelligence को, भावनात्मक बुद्धिमत्ता को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो स्ट्रेस है आपकी, एंजाइटी है, उसको मैनेज करके रखना है। उसके लिए सबसे मेन चीज़ तो यहाँ पे आती है ग्रेटिट्यूड फील करना, जो आपके पास में है। आजकल की सोसाइटी में जिस हिसाब से सोशल मीडिया वगैरह सब कुछ आ चुका है, लोग अटैच हो चुके हैं एक दूसरे से, तो लोग अपनी पॉजिटिव साइड ज़्यादा दिखाना पसंद करते हैं, ठीक है। अपनी पॉजिटिव साइड जो है दूसरों को ज़्यादा दिखाएँगे और अपनी नेगेटिव साइड को छुपा के रखेंगे। और नेगेटिव साइड में चाहे वो डिप्रेशन से ही जूझ रहे हों, लेकिन लोगों को ऐसे दिखाएँगे कि वो काफ़ी सक्सेसफुल हैं, काफ़ी रिच हैं, मतलब एक तरीके से दिखावा करेंगे। और उससे धीरे धीरे करके उन चीज़ों को देख देख के लोग भी ऐसा सोचने लगते हैं कि मेरे पास काफ़ी कम है। किसी की इनकम अगर मान लो पाँच हज़ार भी हो, वो सर्वाइव तो कर पा रहा है उसके अंदर में, उसके पास में रिलेशन तो है, उसके पास में अगर हाथ है, पाँव है, उसके पास में इतने ऑर्गन है कि वो काम कर सकता है अच्छे से, तो उस पर्सन के पास में कुछ तो है जिसके लिए वो ग्रेटिट्यूड फील कर सकता है। पर अगर वो उन चीज़ों के लिए ग्रेटिट्यूड फील ना करे और सोचे कि मुझे ये चीज़ चाहिए, मेरे पास तो कार नहीं है, मुझे तो कार चाहिए थी, मुझे ये वाला ये चीज़ें चाहिए, जो भी चीज़ें मतलब उसके लिए मटेरियल थिंग्स होंगी कि मुझे ये प्राप्त करना है, उसके बाद मैं सेटिस्फाई हो जाऊँगा, वो चीज़ें काफ़ी नेगेटिव होती हैं। अगर आपको नॉर्मल लाइफ में भी ट्राई करना हो, जैसे आपका अगर डे ख़राब चल रहा हो, सुबह स्टार्टिंग में उठते हो और उसके बाद आपको काफ़ी नेगेटिव फीलिंग्स आती हैं पूरे डे, डे के प्रति, तो अगर आप उस टाइम ग्रेटिट्यूड जर्नल अगर लगाते हो जिसके अंदर आप लिखोगे डेली पांच चीज़ें जिनके लिए आप ग्रेटिट्यूड फील करते हो अपने लाइफ में, ये काफ़ी पॉजिटिव वाइब्स देती हैं। उसके अलावा मेडिटेशन करना, ठीक है, मेडिटेशन काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए। दूसरा आता है कि आपने स्लीप लेनी है अच्छी क्वालिटी की। अब स्लीप जो है काफ़ी हमारी बॉडी के लिए काफ़ी नेसेसरी होती है। स्लीप अगर आप नहीं लोगे अच्छी तो काफ़ी बीमारियाँ लगेंगी, स्ट्रेस होगी आपको, स्ट्रेस लगेगी तो Emotional Intelligence आपकी गिरेगी ही गिरेगी, क्योंकि अगर आपकी बॉडी के लिए कुछ भी होगा आपकी बॉडी को तो आपकी Emotional Intelligence के ऊपर उसका इफेक्ट होगा। तो जब भी आप दिन में वर्क करते हो तो आपके जो न्यूरॉन होते हैं ब्रेन के न्यूरॉन सेल जो कि इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करते हैं, उन सेल के अंदर हमारे पास में टॉक्सिक प्रोटीन की क्रिएशन होती है और जब आप सोते हो तो वो टॉक्सिक प्रोटीन को क्लियर किया जाता है। वो आपकी फंक्शनिंग को इंक्रीज़ करता है, फोकस को इंक्रीज़ करता है, कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करता है, आपकी स्ट्रेस को रिलीव करने में हेल्प करता है। अगर आप उन चीज़ों को नहीं करोगे, अच्छी क्वालिटी की स्लीप नहीं लोगे तो Emotional Intelligence आपकी किसी भी सिचुएशन के अंदर गिर जाएगी। उसके बाद एक हेल्दी डाइट लो, एक्सरसाइज करो ताकि आपकी बॉडी अच्छी रहे। तो ये तो आपको मस्ट है, ये तो करने ही पड़ेंगे अगर आपको जल्दी बूस्ट करनी है, ये तो बेसिक सा है। उसके बाद लॉन्ग टर्म में आपको अपने आप को जानना पड़ेगा अच्छे से कि आप एक्चुअल में कौन हो, आप एक्चुअल में चाहते क्या हो, किस चीज़ के लिए आप आगे बढ़ रहे हो। अगर आप कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो एक्चुअल में क्यों कर रहे हो एग्ज़ाम की तैयारी, आपका मेन गोल क्या है, आप लाइफ के अंदर क्या अचीव करना चाहते हो, आप क्या चाहते हो, किस तरीके से लोग आपको याद रखें, ठीक है। एक सर्विस का एटीट्यूड या कुछ भी जो भी आप चाहते हो उस हिसाब से आपको सोचना पड़ेगा, उसके लिए प्लान बनाने पड़ेंगे। फिर जो है एक्सपर्ट जो होंगे उस फील्ड के अंदर उनसे हेल्प लेनी पड़ेगी। तो इससे जो है अपनी Emotional Intelligence को आप बढ़ा सकते हो। जब आपके पास में पिन पॉइंट आपने गोल लगाया हुआ है, ये मेरा गोल है, ये मेरा पूरा पाथ है, इसके अंदर मैं जा रहा हूँ, तो आप जो डिस्ट्रैक्शन होगी वो आपको इफेक्ट नहीं करेंगी उतना। फिर आएगा, आएगा लर्न न्यू थिंग्स। अब अगर आपके पास में नॉलेज ही आपकी लिमिटेड है तो आप उस नॉलेज के हिसाब से ही डिसीजन लोगे, लेकिन अगर आप नॉलेज के लिए ओपन करते हो अपने आप को, जैसे हम लास्ट वीडियो के अंदर हम फिलोसफर के बारे में देख रहे थे, उनसे नई नई बातों को सीख रहे थे, लाइफ के लिए नया नज़रिया देख रहे थे। जब आप ओपन करोगे नई थिंग्स के लिए, नई नॉलेज के लिए, उसकी वजह से आप एक्सप्लोर करोगे अलग अलग थ्योरीज को, लाइफ के बारे में, ह्यूमन बिहेवियर के बारे में, जैसे हमने आज सुकरात के बारे में पढ़ा, प्लेटो के बारे में पढ़ेंगे और अदर जो फिलोसफर होंगे उनके बारे में पढ़ेंगे। इससे आप नई नई चीज़ें सीखोगे। नई चीज़ें सीखने से आपका एक विज़न बढ़ जाएगा चीज़ों को समझने का, उनसे एक ही चीज़ को आप अलग तरीके से टैकल करने के बारे में समझ सकोगे। आपको एक्चुअल में पता लगेगा कि लाइफ में एक्चुअल वैल्यूएबल क्या चीज़ें होती हैं, आप किन चीज़ों को ज़्यादा वैल्यू दे रहे हो, उनको एग्जामिन करोगे, फिर आप नई नई चीज़ों को सीखोगे तो उससे आप काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो, उससे Emotional Intelligence आपकी बूस्ट होगी। जैसे नॉर्मल कंडीशन में देखेंगे एक सर्टेन एज ग्रुप होता है जिनका ब्रेकअप वगैरह होता है तो उनको काफ़ी ज़्यादा उसमें पेन होती है, वो उस काफ़ी ज़्यादा जूझते हैं, उससे अपना करियर कई तबाह कर लेते हैं। लेकिन एक सर्टेन लेवल के बाद में अगर आपके पास में नॉलेज है, आप एक्चुअल में समझते हो कि ठीक है इमोशन आपको आ रहा है, लव का इमोशन आएगा, वो सही बात है, लेकिन एक्चुअल में क्या है, एक मॉरल साइड क्या है चीज़ों को करने के लिए। जैसे गीता में बोला गया कि आपको फोकस करना है अपने धर्म के ऊपर कि एक्चुअल में आपके लिए क्या आपका गोल है, किस तरीके से अपने पाथ के ऊपर आगे बढ़ना है, आपको आसपास की चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं देना है, ठीक है। और जैसा सॉक्रेट के द्वारा बोला गया, उसी तरीके से हमें नई नई चीज़ों के बारे में सीखना है, ठीक है, और उन चीज़ों को हम टैकल करने, अपनी रियल लाइफ के अंदर इन चीज़ों को यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट आता है third, understand people as they are. तो यहाँ पे क्या है, any fool can criticise, condemn and complain, but it take real character and self control to understand and forgive people. Last हमने इसका एग्जाम्पल देखा था, उसमें क्या हुआ था, उस वो पर्सन उसके पास में आया, अंडरस्टैंड करना है पीपल को जैसे वो हैं। कुछ पर्सन जो हैं ख़राब होते हैं, उनको चेंज नहीं कर सकते, कुछ को चेंज कर सकते हैं, जितना चेंज कर सकते हैं वो ठीक है। लेकिन अब मान लो आप कहीं पे कुछ खरीदने जा रहे हो, ठीक है, आप किसी पर्सन के पास में कुछ खरीदने जा रहे हो, वो काफ़ी मतलब रूड वे के अंदर में आपको डिक्लाइन कर देता है चीज़ों के बारे में। जैसे मान लो आप फ़ोन का चार्जर ले रहे हो, वहाँ पे मतलब थोड़ा गलत तरीके से बिहेव करता है। अब आप उसको चेंज करने तो जाओगे नहीं वहाँ पे, हो सकता है आप पूरी लाइफ में एक बार इंटरेक्ट करो उसके साथ में। तो आपने क्या करना, वहाँ पे अंडरस्टैंड करना उसको, उस पीपल को जैसा वो है वैसे अंडरस्टैंड करना, उसको क्रिटिसाइज़ नहीं करना कि वो गलत है उसके लिए। जैसे वो पर्सन आया था उसके पास में और कंप्लेंट कर रहा था, उसी तरीके से आपने उसको अंडरस्टैंड करना है और फिर उसको फॉरगिव भी कर देना। आपने देखना है ना किस हिसाब से है वो। यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर के ऊपर आता है डेल कार्नेगी, उनकी बुक है, पीछे वाला एग्जाम्पल भी उसी बुक से उठाया था मैंने, जो how to win friends and influence people. उसके अंदर डेल कार्नेगी ये क्या करते हैं, एक एरर हो जाता है इनसे, ये रेडियो के ऊपर स्पीच दे रहे हैं, इनसे जो है एक एरर हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद में उस एरर के चलते इनको काफ़ी ज़्यादा इंसल्टिंग लेटर शुरू हो जाते हैं, इंसल्ट करने वाले लेटर शुरू हो जाते हैं, पर्टिकुलरली फ्रॉम अ वुमन। एक वुमेन इनको काफ़ी इंसल्टिंग लेटर लिखती है। अब इनको गुस्सा आता है इसके ऊपर, और ये जो होते हैं उनको बताना चाहते हैं कि कितनी रूड है वो, मतलब एक तरीके से सबक सिखाना चाहते हैं बेसिकली। बट उसने कंट्रोल कर लिया अपने ऊपर। अब उसने सोचा मैं जो हॉस्टिलिटी है इसकी उसको मैं फ्रेंडलीनेस में कन्वर्ट करूँगा, जो ये मतलब इसने मुझे लेटर लिखा, इतना मुझे सुनाया, उसके बारे में मैं इसको बताऊँगा कि इसने मुझे कैसे सुनाया। अब ये गलती क्या करता है वो आगे आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो ये कॉल करता है उसको, उस लेडी को कॉल कर देता है और ये बोलता है, कॉल करके बोलता है कि आपने मुझे लेटर लिखा था कुछ वीक पहले, आपने मुझे लेटर लिखा था, मैं उसके लिए आपको धन्यवाद करना चाहता हूँ। वो लेडी उससे पूछती है कि वो पूछती है कि मतलब मैं किससे बात कर रही हूँ। ये बोलती है मैं स्ट्रेंजर हूँ आपके लिए, मेरा नेम डेल कार्नेगी है, आपने मुझे ब्रॉडकास्ट में सुना था और उसमें क्या हुआ, मैंने मतलब लूसिया मे ऑलकॉट के बारे में मैं बता रहा था और मैंने गलती से वहाँ बोल दिया कि वो न्यू हैम्पशायर से बिलोंग करती है, ठीक है। मैंने उसका जो बर्थ प्लेस था उसको गलत बता दिया मैंने वहाँ पे और मेरे से गलती हो गई और ये अनफॉरगिवेबल ब्लंडर कर दिया, मतलब मैंने इसको तो माफ़ ही नहीं किया जा सकता, इस टाइप का मैंने ब्लंडर कर दिया। और मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ आपसे कि आपने, और आपका, आपके टाइम की रिस्पेक्ट करता हूँ कि आपने मुझे टाइम दिया और आपने बताया मुझे कि मेरी क्या गलती है, ठीक है। अब ये जो है इसको रियलाइज़ हो जाता है कि मैंने कितना बड़ी गलती कर दी, मैंने इस पर्सन को जो है लेटर लिख के क्रिटिसाइज़ किया। अब उसको गलती हो जाती है, ये पर्सन इसको डायरेक्ट क्रिटिसाइज़ नहीं करता, बट ये Emotional Intelligence का यूज़ करता है अपना, ठीक है, अंडरस्टैंड करता है पीपल को। ऐसा नहीं था ये चाहता तो कुछ भी कर सकता था, इतना बड़ा ऑथर था, क्रिटिसाइज़ करने लगता, उसके एंगर दिखाता, लेकिन उसने कुछ भी नहीं किया ऐसा। अब जो थी लेडी क्या बोलती है, I am sorry mister Carnegie that I wrote as I did, मैंने जो है अपना टेम्पर लॉस्ट कर लिया और मैं बहुत ज़्यादा अपोलोजाइज कर रही हूँ, इसके लिए मैंने बहुत गलत कर दिया। और ये फिर उसके बाद में डेल कार्नेगी फिर से मतलब उसको और ज़्यादा बोलते हैं, नहीं नहीं आपने कोई भी गलती नहीं की, किसी बच्चे को भी पता होगा कि मुझसे अच्छा पता होगा उसके बारे में कि वो कहाँ से बिलोंग कर रही है, ठीक है। अब ये हर जो है ये क्या बोलती है, इसकी क्या स्टोरी होती है उसके पीछे, ये बोलती है मैं मैसाचुसेट्स से बिलोंग करती हूँ और वो वहीं से जो जिसकी आप बात कर रहे हो वो वहीं से बिलोंग करती है और मैं काफ़ी प्राउड हूँ अपनी स्टेट से, हम दो सेंचुरी से यहीं पर लीव कर रहे हैं। और जब मैंने सुना कि आपने न्यू हैम्पशायर बोल दिया कि वहाँ से वो बिलोंग करती है तो मुझे काफ़ी मतलब दुख हुआ उस बात के ऊपर, ठीक है। अब इसने बोला कि हिम, उसने अश्योर किया कि मैं जो है जो आपने मतलब ये मैंने इतनी बड़ी गलती कर दी, मैं ऐसा कभी रिपीट नहीं करूँगा और ऐसा मुझे नहीं करना चाहिए, ठीक है। और ये बोला I hope do hope you will write me again, अगर मैं कोई गलती करता हूँ तो आप मुझे फिर से टोकोगे उसके ऊपर, मैं ऐसा होप करता हूँ। अब हर जो थी ये लेडी क्या बोलती है, ये बोलती है कि मैं जो है जो मैंने बोला उसके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा मतलब सॉरी फील कर रही हूँ। और ये बोलती है you must be a good man, आप बहुत अच्छे आदमी होंगे कि I should like to know you better, मतलब आपने मुझे अंडरस्टैंड किया और आपने जिस वे से आप क्रिटिसिज्म को अप्रोच किया उस हिसाब से मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छे आदमी होंगे। तो पहले जो लेडी क्रिटिसाइज़ कर रही थी इस पर्सन को, उसको इसने इसी तरीके से ट्रांसफॉर्म किया कि अब वो लेडी इसको और जाना चाहती है, मतलब एक तरीके से फ़ैन बन जाती है इसकी। तो बेसिकली इन, इन्होंने Emotional Intelligence का यूज़ किया। चाहते तो ये क्या करते, any fool can criticise, fool की तरह क्रिटिसाइज़ करते, कंडेम करते, कंप्लेंट करते, इसने वैसे बोल क्या दिया, नाम ही ले लिया गलत, कहाँ से बिलोंग करती है, कोई पहाड़ तो नहीं तोड़ दिया। लेकिन it take real character and self control to understand and forgiving, ये करेक्टर चाहिए इसके लिए कि आपको अंडरस्टैंड करना और फॉरगिव करना है उस पर्सन को। तो इन्होंने कन्वर्ट करके आपको दिखा दिया। फिर हमारे पास में आती है practice communication skill. Communication skill life के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। Having good communication skill result in better EQ. अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छे हैं तो आपकी Emotional Intelligence बढ़ेगी, उससे हाई लेवल जो Emotional Intelligence होगी। जैसे अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छे हैं उसके लिए कोर्सेज वगैरह ले सकते हो, अगर अच्छे नहीं हैं तो उससे आप काफ़ी क्लियर तरीके से to the point respectful way में आप किसी पर्सन से इंटरेक्ट कर सकते हो। और ये जो होगा आपकी वैल्यू को इंक्रीज़ करेगा, क्योंकि आपने इमोशन के अंदर बेसिकली डील कर रहे हो। तो अगर आप रिस्पेक्टफुल वे में बात करोगे, आपसे भी कोई रिस्पेक्टफुल वे के अंदर बात करेगा। अगर आपने इनकार भी करना है किसको तो काफ़ी रिस्पेक्ट के साथ में इनकार करोगे, उसको भी हर्ट नहीं होगा। इससे आपकी Emotional Intelligence बढ़ेगी। नेक्स्ट है फाइव है एक्सप्रेस योर इमोशन। तो आपको इमोशन अपने एक्सप्रेस करने हैं, ठीक है, शेयर करना है दूसरों के साथ में और अंडरस्टैंड करना है उनके इमोशन भी। अपने इमोशन तो शेयर करने हैं, दूसरे पर्सन को कोई सपना नहीं आने वाला, कोई पार्टनर है आपका तो उसको कोई सपना नहीं आने वाला कि आपको, आप क्या फील कर रहे हो किस सिचुएशन के ऊपर। अगर उनको समझ नहीं आता खुद तो आप एक्सप्रेस कर सकते हो अपने इमोशन, और उस पर्सन को भी, जिस पर्सन को आप एक्सप्रेस कर रहे हो उसके साथ में भी उसके भी अंडरस्टैंड करने इमोशन, उसी से रिलेशन बिल्डअप होंगे, रिलेशनशिप ये सब पॉजिटिवली इफेक्ट करेंगे। अगर ह्यूमन हैप्पी स्टेट के अंदर रहता है तो वो ज़्यादा इमोशनली इंटेलिजेंट होगा। नेक्स्ट आता है बी ऑप्टिमिस्टिक। फ्यूचर के प्रति ऑप्टिमिस्टिक रहना है, चाहे लाइफ कितनी भी ख़राब चल रही हो लेकिन ऑप्टिमिस्टिक रहना है। यहाँ पे मार्टिन लूथर किंग जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थे हमारे यूएस के, उन्होंने ब्लैक के राइट के लिए काफ़ी फाइट की नाइनटीन फिफ्टीज़ के अंदर। उनके द्वारा बोला गया था we must accept finite disappointment. अब इनको डिसअपॉइंटमेंट थी, वहाँ पे जो थे वाइट और ब्लैक के बीच में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेन थी, सेग्रीगेशन थी, डिसअपॉइंटमेंट थी, लेकिन ये जो थे इन्होंने होप कभी लूज़ नहीं की, एक्ट करते रहे डेमोक्रेटिक वे में, पीसफुल वे में, महात्मा गांधी के वे में एक्ट करते रहे। और ये जो थे never lose infinite hope, hope जो है काफ़ी ज़रूरी होती है किसी की भी लाइफ के अंदर। होप का मिटना ही हमारा डिप्रेशन को लीड करता है कि जब आपकी लाइफ की होप ख़त्म हो जाती है किसी दिन के प्रति, सालों के नेक्स्ट आने वाले सालों के प्रति, लाइफ के प्रति, वही डिप्रेशन के अंदर लेके जाती है, सुसाइड का कारण बनती है। तो ये हमारे पास में था, हमने समझा Emotional Intelligence क्या होती है, फिर देखा करेक्टर क्या होता है इमोशनल पीपल के, Emotional Intelligence क्या और उसको कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब इसका रोल क्या होता है एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, गवर्नेंस के अंदर, उसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.